gaming news के 76th episode में आपका स्वागत है, जिसमें आपको GTA trilogy, GTA 4, PUBG new state, Genshin Impact, Gangstar New York and ऐसी बहुत सारे पॉपुलर गेम्स की न्यूज बताने वाला हूं। आज थोड़ी सी आवाज डिफरेंट लग सकती है, थोड़ा सा कोल्ड हो रहा है, बट स्टार्ट करते हैं। एंड बहुत से लोग कह रहे थे कि भाई gta trilogy का रिमास्टर कर दिया, लेकिन GTA 4 का क्या हुआ? और ये बात सच भी है, क्योंकि ऐसा लगता है कि मानो रॉकस्टार GTA online के चक्कर में GTA 4 जैसे गेम को तो भुला ही चुका है। पर अब लीक्स निकल के आ रहे हैं कि शायद GTA 4 का भी रिमास्टर्ड वर्जन आएगा। ये लीक आया रैल्स वेल्व की तरफ से, जो कि थोड़े एक नए लीकर है एंड उन्होंने पहले क्लेम किया था कि 2022 की Call of Duty Modern Warfare 2 होने वाली है। अब उनका कहना है कि GTA 4 का रिमास्टर 2023 में आएगा, जिसमें एपिसोड्स फ्रॉम लिबर्टी सिटी भी इंक्लूडेड होंगे, जो कि the Lost and Damned and the Ballad of Gay Tony है। इनमें मल्टीप्लेयर नहीं होने वाला, सिर्फ सिंगल प्लेयर होगा और ये सभी नए एंड पुराने कंसोल्स के साथ पीसी पे भी आएंगे। मोबाइल के बारे में उसने कुछ नहीं कहा और शायद आएगा भी नहीं उसके लिए, क्योंकि शायद अभी मोबाइल इतने स्ट्रॉन्ग नहीं बने हैं जो GTA 4 जैसे गेम को चला पाए। अब 2023 में आएगा तो अनाउंसमेंट नेक्स्ट ईयर हो सकती है, लेकिन फिर भी ये है तो लीक ही, तो शायद हंड्रेड परसेंट करेक्ट ना हो। फिर भी अगर ये सही निकला तो सोचो कि GTA 6 कितना लेट आएगा। 2025 से पहले तो उसे सोचो भी मत, क्योंकि अब कुछ टाइम पहले रेड डेड रिडेम्पशन रिमास्टर्ड का भी लीक आया था। Genshin Impact के डेवलपर मी होयो एक नए triple A open world game पे काम कर रहे हैं। ये पता चला जब उन्होंने मॉन्ट्रियल कनाडा में एक नया स्टूडियो ओपन किया, उसमें 100 एम्प्लॉयज होंगे जो कि एक नए एक्शन एडवेंचर गेम पे काम करेंगे, जिसमें शूटिंग गेम प्ले भी होगा। और कंपनी के बाकी गेम्स की तरह उम्मीद है कि ये गेम मोबाइल के लिए भी आएगा। वैसे मॉन्ट्रियल में काफी बड़े बड़े गेम डेवलपर्स हैं, like Ubisoft, EA, Gameloft और Square Enix.
This video sponsored by GTA 5 Grand RP. GTA 5 Grand RP आपको most premium role play experience देता है, जिसमें आप एक सर्वर के अंदर फुल फ्रीडम के साथ खेल सकते हो एंड अपना रोल चूज कर सकते हो। अगर आप गैंग मेंबर बन के खेलते हो तो आपके मैप पे एनिमी गैंग के एरियाज देखेंगे जहां फाइट लेने जा सकते हो, वो भी रियल प्लेयर्स के साथ। फिर इसमें ग्रैंड प्रिजन है जहां आप जा सकते हो, एक्टिविटीज कर सकते हो एंड वहां से एस्केप करने का प्लान भी बना सकते हो। ये आपके ऊपर है कि कॉप बन के खेलना है या क्रिमिनल बन के। Then अपने खुद की गैंग बनाओ, दोस्तों के साथ हाइस्ट प्लान करो, अपने बिजनेस सेटअप करो, जैसे फार्म बिजनेस या फिर इवन ऑयल बिजनेस। जितने फीचर्स एंड फ्रीडम इस सर्वर में है उतने जीटीए ऑनलाइन में नहीं है। तो जाओ यार इसे खेलना स्टार्ट करो GTA 5 Grand RP को, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
PUBG new state भी लॉन्च हो चुका है। जिस टाइम ये लॉन्च होना था उस टाइम तो सर्वर वगैरह सब डाउन हो गए थे, इसलिए लॉन्च डिले करनी पड़ी। एंड ऐसा होना कोई बड़ी बात भी नहीं है, खासकर ऐसे हाइप्ड गेम्स के लिए। और अब तो सब सही चल रहा है, लोगों के रिव्यूज बहुत अच्छे आ रहे हैं क्योंकि इसके ग्राफिक्स बहुत अच्छे हैं। शूटिंग एंड मूवमेंट मैकेनिक्स तो सेम ही है बीजीएमआई वाले, पर कुछ extra features and high graphics इस गेम को सबका पसंदीदा बना रहे हैं। इवन इसके 20 मिलियन डाउनलोड्स भी कंप्लीट हो गए हैं गूगल प्ले स्टोर पर वर्ल्ड वाइड। तो काफी अच्छा गेम जा रहा है ये। आप बताओ कि आपने इसे खेलना स्टार्ट किया या नहीं एंड ये आपको कैसा लग रहा है। पेडे सीरीज बहुत ही पॉपुलर गेम की सीरीज है पीसी एंड कंसोल्स के लिए, जो मोबाइल के लिए भी आ रही है। पेडे में बेसिकली आप GTA 5 की तरह हाइस्ट कर सकते हो लाइक बैंक रॉबरीज। तो इसके दो गेम्स पीसी एंड कंसोल्स के लिए ऑलरेडी आ चुके हैं और अब इसका एक गेम मोबाइल पे भी आ रहा है जिसका नाम है PayDay Crime War. ये four v four multiplayer game होगा जिसमें आप चूज कर सकते हो कि चोर बन के खेलना या फिर पुलिस बन के।
चोर बनोगे तो हाइस्ट करोगे और पुलिस बनोगे तो हाइस्ट रोकोगे। इसकी क्लोज बीटा टेस्टिंग स्टार्ट होने वाली है सिक्स दिसंबर से फॉर एंड्रॉइड, तो आप इसके लिए रजिस्टर कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बस फर्स्ट दिसंबर तक ही कर सकते हो रजिस्टर। अगर आप सिलेक्ट होगे तो आप गेम खेल पाओगे, टेस्ट कर पाओगे एंड आपके फीडबैक अकॉर्डिंग गेम इंप्रूव होगा। आईओएस प्लेयर्स के लिए भी अवेलेबल नहीं है। ये गेम वैसे बहुत ही पहले आ जाता, लेकिन फाइनेंशियल इशूज की वजह से इसकी डेवलपमेंट रोकनी पड़ी। उसके अलावा 2023 में पेडे 3 भी आ रहा है फॉर पीसी एंड कंसोल, जिसके बारे में मैंने आपको पहले ही बता रखा है। Genshin Impact वर्जन 2.3 24 नवंबर को आ रहा है, जिसका नाम शैडोज अमिड्स्ट स्नोस्टॉर्म है। इसमें दो नए करेक्टर्स आ रहे हैं, गोरो जो कि एक 4 स्टार करेक्टर है एंड उसके पास बो एंड जियो विजन है। सेकंड है अराताकी इटो जो एक 5 स्टार करेक्टर है एंड उसके पास क्लेमोर है। अगर मैं नेम्स गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो माफ करना। माउंटेन्स ऑफ ड्रैगन स्पायर में नए चैलेंजेस आ रहे हैं। गोल्डन वुल्फलॉर्ड नाम का एक नया बॉस आ रहा है जिसके पास क्रोजन की एबिलिटी है एंड उससे सबकी एचपी गिर जाती है। गैंगस्टर सीरीज कितनी पॉपुलर है मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं, एक तरह से जीटीए मोबाइल ही है। अब नेक्स्ट गैंगस्टर गेम लीक हो गया है जो कि है Gangstar New York. ये लास्ट ईयर भी लीक हुआ था एंड तभी गैंग डोमिनेशन के नाम से अपीयर हुआ, पर गेम लॉफ्ट ने गैंग डोमिनेशन नाम का एक गेम ऑलरेडी लॉन्च कर दिया है। अब ये जो गेम है ये एग्जैक्टली क्या है वो अभी पता नहीं। कुछ कह रहे हैं कि ये वॉच डॉग्स टाइप गेम होगा जिसमें ऑनलाइन मोड भी होगा, मतलब आप मल्टीप्लेयर खेल सकते हो या इवन बैटल रॉयल भी खेल पाओगे। अब इसकी स्टीम पीसी पर क्लोज अल्फा टेस्टिंग स्टार्ट होने वाली है, तो है तो ये पीसी गेम, लेकिन शायद एंड्रॉइड और आईओएस पे भी आ जाएगा। इसकी एक वेबसाइट भी निकल के आई है और इसके जो सिनेमैटिक ट्रेलर्स है वो आपके सामने ही है, जो कि आप अभी तक स्क्रीन पर देख ही रहे थे। भैया अमंग अस में तो अब तक का one of the biggest update आया है एंड ये इतना इंटरेस्टिंग है कि आपको जरूर सुनना चाहिए। सबसे पहले तो 4 नए रोल्स आ गए हैं, 3 क्रूमेट्स के लिए एंड 1 इंपोस्टर के लिए। अब इंपोस्टर शेप शिफ्टर का रोल लेकर दूसरे क्रूमेट्स की तरफ बन सकते हैं एंड उसकी तरफ बन के किसी को भी मार सकते हैं, जिससे लगेगा कि किसी और ने मारा है उसे। फिर क्रूमेट्स इंजीनियर, साइंटिस्ट या फिर गार्डियन एंजल बन सकते हैं। लाइक गार्डियन एंजल वो है जो खुद मर जाते हैं पर दूसरों को प्रोटेक्ट करते हैं, और इंजीनियर वेंट में जा सकते हैं फास्ट ट्रैवल के लिए एंड इंपोस्टर्स को पकड़ने के लिए। फिर नए टाइप के कॉस्मेटिक्स आ गए हैं जिसमें वाइजर्स एंड स्पेशल नेम प्लेट्स हैं। बीन्स एंड स्टार्स नाम की करेंसी भी आएगी जो गेम में कलेक्ट कर सकते हैं एंड उससे कॉस्मेटिक्स खरीद सकते हैं। कॉस्मिक क्यूब्स नाम का एक बैटल पास टाइप सिस्टम आ रहा है जिससे परचेज करके आपको एक्सक्लूसिव रिवॉर्ड्स मिलेंगे। तो ये अपडेट्स आपको कैसे लगे मुझे बताना, और आप अमंग अस वापस से खेलना स्टार्ट करोगे या नहीं वो भी कमेंट्स में लिखना। GTA trilogy the definitive edition launch हो चुकी है एंड इसकी लॉन्च अब तक की शायद सबसे खराब लॉन्चेस में से एक होगी। आई I mean mean, ये एक डिजास्टर रही है बोथ रॉकस्टार एंड हम फैंस के लिए। पहली बात तो लॉन्च के दिन ये पीसी पे अवेलेबल ही नहीं थी, क्योंकि इन्होंने पीसी वर्जन में कुछ ऐसी फाइल्स छोड़ दी जो उन्होंने नहीं छोड़नी चाहिए थी, लाइक ऐसे म्यूजिक ट्रैक्स जिनका लाइसेंस एक्सपायर हो चुका है, तो उनको हटाने के चक्कर में इन्होंने रॉकस्टार गेम्स लॉन्चर को पहले ऑफलाइन कर दिया। जब वो ऑनलाइन आया वापस तो gta trilogy ही हटा दी। आई I mean सोचो यार, पाँच हज़ार रुपये दिए उसके लिए और उन्होंने गेम ही हटा दी। अब इनका लेटेस्ट अपडेट ये है कि ये फिक्स कर रहे हैं इश्यूज को। मेरे को खुद को हेल्थ इश्यूज एंड इन्फेक्शन वगैरह हो रखा था, तो जिसकी वजह से मैं गेम्स ट्राई नहीं कर पाया, पर अगर सही भी होता तब भी नहीं कर पाता क्योंकि मेरे पास पीसी ही है।
फिर गेम इतने सारे बग्स एंड ग्लिचेस से भर रखा है कि लगी नहीं रखी है एक ऑफिशियल गेम है। देखो मॉड्स और एक प्रोफेशनली डेवलप्ड गेम में यही अंतर होता है कि गेम को बहुत ज़्यादा टेस्ट किया जाता था कि उसमें बग्स वगैरह ना निकले, लेकिन मॉड्स में ग्लिचेस वगैरह आना बहुत आम बात है। पर इस गेम में तो दुनिया भर के ग्लिचेस हैं जो सभी प्लेयर्स को बहुत परेशान कर रहे हैं, इसलिए प्लेयर्स इस GTA trilogy से बिल्कुल भी खुश नहीं है। वैसे तो और भी ढेरों रीजन है इस गेम को हेट करने के, पर वो मैं इसमें बताने लगा तो पूरी gaming news इसी में निकल जाएगी। फार क्राई 6 के लिए एक नई डीएलसी आ रही है नवंबर 16 को, जिसमें वास आ रहा है। फार क्राई सीरीज के कोर फैंस वास के फैंस जरूर होंगे क्योंकि एक बहुत ही अच्छा विलन था। मतलब फार क्राई सीरीज उनके विलन्स के लिए ज़्यादा फेमस होती है। अब वास इंसैनिटी डीएलसी में आप पहली बार वास को कंट्रोल कर पाओगे। स्टार्टिंग में आपके पास एक पिस्तौल होगी एंड आप गेम में और इक्विपमेंट्स लेकर एंड पावर अप्स के साथ प्रोग्रेस करोगे। इससे आपको उसके बारे में पता लगेगा कि उसकी स्टोरी एक्चुअली में क्या है, वो ऐसा कैसे बना जैसा आज है। तो कोर फैंस के लिए डीएलसी काफ़ी बढ़िया रहने वाली है। फार क्राई 6 तो सही जा रहा है और यहाँ रिपोर्ट्स निकल के आ रही है कि फार क्राई 7 कैसा होने वाला है। तो असैसिन्स क्रीड इन्फिनिटी की तरह ये भी एक लाइव सर्विस गेम होने वाला है, जिसका मतलब ये एक बार गेम बना देंगे और इसे 5 से 10 साल तक चलाएंगे रेगुलर अपडेट्स निकाल के। बेसिकली सब जीटीए ऑनलाइन से इंस्पायर्ड होकर ही ऐसा गेम बनाना चाहते हैं कि बस एक बार गेम बनाया और हर साल एक बड़ी हाइस वगैरह निकाल दो। तो वो देखा जाए तो कम मेहनत का काम है और ज़्यादा प्रॉफिटेबल भी है अगर एक अच्छा गेम बना पाए। और हाँ, इसे रिलीज होने में भी काफ़ी टाइम है, तब तक फार क्राई 6 में रेगुलर डीएलसीज आती रहेंगी। वैसे जैसे ही ये न्यूज़ आई तभी फार क्राई सीरीज के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने यूबीसॉफ्ट ही छोड़ दी। आज एक बहुत बड़ा दिन है क्योंकि आज से ठीक 20 साल पहले एक्सबॉक्स लॉन्च हुआ था। एक्सबॉक्स का पहला कंसोल 15 नवंबर 2001 को आया था, तो इसलिए एक्सबॉक्स अपनी ट्वेंटियथ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट कर रहा है एक लाइव स्ट्रीम के साथ, जिसमें कोई नई गेम अनाउंसमेंट तो नहीं है, पर पिछले 20 साल में क्या-क्या हुआ वो सब हाईलाइट किया जाएगा। उसके अलावा हेलो सीरीज के भी 20 साल पूरे हो रहे हैं, तो उससे रिलेटेड स्पेशल प्रोडक्ट्स भी अनाउंस होंगे। तो बस गाइस, ये था आज के gaming news एपिसोड में। अगर अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आपसे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।